क्या ना बेटा बिजेस कुमा कितने उबर है 27 क्या क्या लाब हुआ लाब हुआ सर एक साल से हमको कॉस्टिपेशन का समस्या था और बहुत मतलब हम परेट से परिसान रहते थे मगर हम तीन तारीख को यहां आये सबसे ज्यादा हमको संख प्रचालन जो बीदी है उससे वो तो एकदम कब्ज तोड़ देता है संख प्रक्षारन बहुत जोड़ा है यह शटकर्म की क्रिया है कायकल्प की क्रिया बोलते हैं उससे वह हो गई है कब्ज एकदम खतम पुरान आतों की धुलाई हो जाते है पूरी सफाई आतों की और अस्तमाग था भी उसको नसी किय हाँ नसी और रबर नीती से बहुत हमको फैदा मिला और यहां का जो भी योगा चार लोग है बहुत ही कॉपरेट हर एक चीज में कोई चीज नहीं होने पर भी बार बार बताया जाता है की चीज को सिखाते हैं लोग वो हमको बहुत अच्छा लगा और सबका बेभार मतलब और भर जगता लोग बच्चे रहें सेवा बहुत प्यार से करते है यह चीज हम कोंके हैं क्या करते हो बेटा? हम अभी रेलवे में सर्विस करते हैं और हम अभी यहां, चेदिन आज हुआ और छे किलू वजन छे दिन में 6 किलो बिटे का बजन कम हो गया राजी हो रहता है पेट भी ठीक हो गया फिपड़ा ना कला सब ठीक हो गया जो को खुछ लो गुरी जी बोल रहे थे गोरा केस बहुत ज़्यादा है इसके लिए छोटे उमर में बाल सारा पक गया वही पता ने चल लगा, किया इसके लिए कुछ बिहार में कुछ जादा ही सफेद होता है, ललवा जी का तो पूरा ही सफेद हो रहा है, इसका गुरू जी को योगा, आउला, अलेवेरा, गिलोई, तो, आउला, अलेवेरा, गिलोई, पियो, और, जवान बच्चे तो सीरशास करो, सरवांगास करो, रोज योग करो, पूरा बाल काला हो जादा, थेक खर अगुरू जी को, साल से नीचे सफेद नहीं होना चाहिए, पचास साल के बाद थोड़ा सफेद होता है तो अच्छा लगता है, चलो जाओ.